नमस्कार हमारी ज्ञान प्रकास यूटूब चैनल में आपका पहुंद बहुंस वगत है दोस्तो आज की वीडियो में हम यह जानकारी देने जा रहे हैं कि दोस्तो लोगों को प्राय करके 25 प्रॉब्लम होता है तो 25 के प्रॉब्लम को कैसे सोल के जाए दोस्तो पाचन तंत्रा मजबूत नहीं रहते हैं हमारे पाचन करने की जो क्रिया है वह ठीक नहीं होता है जिसके वज़ा से हमें पाइल सका प्रॉब्लम होता है हम अपने खान पान में अच्छे से ध्यान ने देते हैं हमें पानी की कमी परता है उसके वज़ा से हमें पाइल सका प लेना के श्टार्ट कर देए दोस्तों सलाद काफी हद तक हमारे नूटी बुश्टर को पाचन तंद्र को मजबूत करता है पाचन करने में छमता को बढ़ाता है तो दोस्तों आप लोग भोजन के साथ हमेशा सलाद लेना आवस्यक है जिसको पाइल सक प्रॉब्लम है जिस व सलाद लेना सबसेँ उसके बाद आपको करना है कि पानी का सेवन को ज़्यादा घड़ा है जो मिलता है आपको और गुल्लुकुश-ड मिलता है उसका भी आप लिजा लीजिए और मिलाने के बाद आप गुल्लुकुश का नित्य उप्योग करिए दूसरा है दोस्तों अपने खान पान में धियान दीजिए ज्यादा भूखे समय तक न रहे न ज्यादा एकी स्थन तक बैठे न रहे तो इससे क्या होगा आपके पाजिसर की समस्या दूर होगा दोस्तों आपको और बता रहे हैं जो जड़ी है जि प्लिए उसका अच्छे से पीसाई कल लिजिए घटे से और पिस्कोंस को पेष्ट बनाने रिग्वा रव आपसको आग में उबाल लिजिए तो उसको मलहम की तऱा आप जहां पर बावर सिसक्य मास्षे हैं वहाँ उसको नित्या लगाए साम सुबा दो पहर ऐसा यदि आप करते हैं तो निश्चीत तोर में दोस्तों आपके जो पाइल से की समस्या है वह ठीक हो जाएगा दोस्तों सुबा आपको खाली पेट में घी में कटे हुए प्याज को भून कर उसका सेवन करना है सुबार मिला कर तो नित्या यह सचीश करना है आपको और इसे काफी हद तक और बहुत जल्दी आप पाइल से निजाद पा सकते हैं और बावा सिर से समस्या से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तो हमारे वीडियो आपको कैसे लगे आप कॉमेंट करके बताए और वीडियो अचछे लगे तो वीडियो को लाइख करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाईए और नेच्ट वीडियो आपको अशनी मिलेगा आज की विडियो में इतना ही शाइन फावादी जैए